पंजाब के पटियाला जिले के मेहस गांव में मंगलवार की सुबह से ही ढोल और नगाड़े की गूंज सुनाई दे रही है। गांव के लोग खूब झूम रहे हैं, जिसको जैसे समझ में आ रहा है वैसे ही नाच रहा है। और नाचे भी क्यों ना, गांव की बेटी Harjinder Kaur ने सात समंदर पार इंग्लैंड के बर्मिंघम में चल रहे कॉमनवेल्थ गेम्स में ब्रॉन्ज मेडल जीतकर देश का नाम रोशन किया है। Harjinder Kaur ने कॉमनवेल्थ गेम 2022 में इकहत्तर किलोग्राम भार वर्ग में 212 किलो वेट उठाकर यह पदक देश के नाम कर लिया है। वो कहते हैं ना कि जब आपके सपनों में जान हो तो मंजिल पाने से कोई नहीं रोक सकता है। जब हौसले मजबूत और इरादे पक्के हों तो बड़े से बड़ा लक्ष्य को भी प्राप्त किया जा सकता है और संघर्षों के दम पर अपने सपनों को साकार किया जा सकता है। और कुछ ऐसी ही कहानी है पंजाब की ब्रॉन्ज मेडलिस्ट Harjinder Kaur की। अपनी चट्टान जैसे मजबूत इरादों से न केवल पंजाब बल्कि पूरे देश का सर गर्व से ऊंचा कर दिया है हरसिमरत कौर ने। बेहद ही कम संसाधनों से Harjinder Kaur ने वो कर दिखाया है जो वाकई प्रेरणा का स्रोत है। इस रिपोर्ट में हम आपको बताएंगे पंजाब की मेडल गर्ल Harjinder Kaur के संघर्षों की कहानी। उससे पहले नमस्कार, आप देख रहे हैं Janta Junction, आपके साथ मैं हूं नीलांबर पाठक और कैमरे के पीछे खड़े हैं विशाल।
माँ भवानी डेकोर अच्छा टाइल्स बेचती है। अगर आपको घर बनवाना है तो माँ भवानी टाइल्स ले जाइए और अपने सपनों का घर बनवाइए।
अब लौटते हैं कहानी की ओर। ये कहानी है पंजाब के नाभा गांव के मेहस की रहने वाली संघर्षशील लड़की जिसका नाम है Harjinder Kaur. Harjinder एक गरीब परिवार से ताल्लुक रखती हैं। रिपोर्ट्स की माने तो Harjinder Kaur का पूरा परिवार मात्र एक कमरे में किसी तरह गुजर बसर करता है। परिवार ने छह भैंसों को पाला है और Harjinder Kaur उन भैंसों को के लिए चारा काटने का काम करती हैं। उनके पिता कॉन्ट्रैक्ट पर खेत लेकर खेती भी करते हैं। Harjinder Kaur अपने माँ बाप की सबसे छोटी संतान है। उनके पिता का नाम साहिब सिंह है और माँ का नाम कुलदीप कौर है। रिपोर्ट्स के अनुसार Harjinder Kaur अपने गांव के सरकारी स्कूल में ही अपनी शुरुआती पढ़ाई को की थी। Harjinder Kaur शुरू से ही खेलने कूदने में आगे रहती थी और इसकी शुरुआत उन्होंने कबड्डी से की। प्रतिदिन पाँच किलोमीटर साइकिल चलाकर Harjinder Kaur कबड्डी खेलने जाती थी। स्कूली पढ़ाई खत्म होने के बाद Harjinder Kaur पंजाब के ही आनंदपुर साहिब में कॉलेज की पढ़ाई के लिए चली गई। घर में पैसों की बेहद कमी थी, जिसके कारण उनके पिता साहिब सिंह कॉलेज के दिनों के दौरान Harjinder Kaur को महीने भर के खर्च के लिए मात्र सात सौ रुपए दे पाते थे। कॉलेज के दिनों में Harjinder Kaur ने दूसरे पंजाबियों की तरह कबड्डी से ही अपने खेल जीवन की शुरुआत की। जब उन्होंने कॉलेज ज्वाइन किया तो वहां उन्हें कॉलेज की कबड्डी टीम में शामिल कर लिया गया। एक साल बाद हरजिंदर ने पंजाब यूनिवर्सिटी के पटियाला में स्पोर्ट्स विंग ज्वाइन कर लिया। वो कहते हैं ना कि आपके प्रतिभा को ठीक तरीके से पहचानने और उसे सही दिशा देने में और आगे बढ़ाने के लिए एक गुरु की जरूरत होती है। Harjinder Kaur के साथ भी ऐसा ही हुआ। कॉलेज में कोच परमजीत शर्मा ने हरजिंदर के टैलेंट को पहचाना और उनकी मजबूत बांह को देख उन्हें रस्सा कस्सी में शामिल कर लिया।
इसके बाद उन्होंने हरजिंदर कौर को वेट लिफ्टिंग करने को प्रेरित किया। संघर्षों का सामना कर रहे हरजिंदर कौर को अपने लक्ष्य को पाना इतना आसान नहीं था। वेट लिफ्टिंग को जारी रखने के लिए हरजिंदर कौर को बेहतर ट्रेनिंग और डाइट की जरूरत पड़ने लगी। इसके लिए उन्हें पैसों की और ज़्यादा ज़रूरत होने लगी। जिसके बाद उनके पिता साहिब सिंह ने रिश्तेदारों और दोस्तों से उधार लिया। हरजिंदर के लिए परिवार ने गांव के एक बैंक से पचास हजार रुपए कर्ज तक ले रखा है। हरजिंदर के भाई प्रीतपाल ने भी बहन का सपना पूरा करने में उनकी पूरी मदद की। जब कोरोना महामारी की वजह से लॉकडाउन लगा तो हरजिंदर कौर ने कोच परमजीत शर्मा के घर में प्रैक्टिस की। हरजिंदर कौर के पास अपना बारबेल सेट भी नहीं था। हरजिंदर के पास अपना बारबेल सेट भी नहीं था। इस दौरान वह घर से बाहर भी नहीं निकली और लगातार प्रैक्टिस करती रहीं। 2017 में Harjinder Kaur state weight lifting champion बनी। इसके बाद उनका कामयाबी का सफर तेजी से आगे बढ़ता गया। Harjinder all India inter university champion रही। उन्हें सीनियर नेशनल में सिल्वर मेडल मिला। Khelo India inter university games में सिल्वर मेडलिस्ट रहीं। इसी साल उड़ीसा में हरजिंदर ने इकहत्तर केजी कैटेगरी में सीनियर नेशनल में गोल्ड मेडल लिया, जिसके बाद वह नेशनल कैंप में शामिल हो गई। और अब हरजिंदर ने वो कर दिखाया है जो वाकई कमाल है। हरजिंदर कौर ने अपने मजबूत इरादे और सफलता के संकल्प के साथ पूरे देश का मस्तक गर्व से ऊंचा कर दिया है। हरजिंदर कौर के इस सफलता पर जनता जंक्शन की पूरी टीम की ओर से उन्हें हार्दिक बधाई और शुभकामनाएं। कैसी लगी आपको यह हमारी रिपोर्ट? कमेंट बॉक्स में अपनी राय को जरूर बताएं। यदि आप इस वीडियो को Facebook पर देख रहे हैं।